कानपूर नौबस्ता में दो दिन पूर्व सिक्योरिटी गार्ड की हत्या का खुला सा पत्नी ने प्रेमी संग मिलकर पती की गला काट कर की थी हत्या पत्नी के वैद संबन्द की जानकारी पर पती की निर्माम हत्या की थी सिक्यूरिटी गार्ड की हत्या के बाद नाली में फेक दिया था शव पुलिस ने हत्या करने वाले प्रेमी प्रेमी का को गिरफतार कर जेल भेजा बुजात में सिक्यूरिटी गार्ड की नोकरी करता था मरतक ADCP साउथ अंकिता शर्मा समे प्रेसवारता कर दी जानकारी इस घटना का अनावरन आवस्ता पुलिस के द्वारा 24 घंटे के अंतराल में ही कर दिया गया है इस घटना में जो इन्वेस्टिकेशन के दौरान पाया गया है वो शब एक व्यक्ति जिसका की नाम रवी कांथ पांडे है उनका होना पाया गया जिनकी उम्र 36 वह थी उनकी माता के द्वारा उनकी गुमशुद्गी भी दिनांग 2 सितंबर 2023 को थाना नौबस्ता पर लिखवाई गई थी मृतक की शिनाक्त के बाद जब आवशक इन्वेस्टिकेशन किया गया तो पता चला कि मृतक सेक्योरिटी गाड की नौकरी गुजरात में करता था और उनकी पत्नी यहां पर अकेले रहती थी वो कुछ 15 दिन पहले गुजरात से यहां पर अपने परिवार के पास आया था और उसे पता चला कि उनकी पत्नी का एक प्यक्ति जिसका की नाम अनस हाश्मी है उसके साथ अवैच संबच